7 जुलाई तस्वीरों से पटा पड़ा है। आपको बता दें कि इंग्लेंड में चल रहे क्रिकेट विश्व कप में हेडिंगले में श्रेलंका के खलाब भारत की जीत के बाद उन्होंने होटल में टीम के साथ और परिवार के साथ अपना बड़े सेलिब्रेट किया। असदौरान साक् इंस्टाग्राम पर और ट्वीटर पर जबदस तरीके शेयर की जा रही है, क्योंकि उनके सहयोगियों ने ही वो वीडियो अपने इंस्टाग्राम पर पोश्ट किया है। आपको बता दें कि हार्दिक पांडिया ने इंस्टाग्राम पर धोनी के साथ खुद के बूम आज रिशप पंत ने भी धोनी के लिए ट्विटर पर लिखा कि जर्मदिन मुबारक हो माई भाई एक दोस्त के रूप में, एक भाई के रूप में हमेशा एक संडरक्षक के रूप में रहने के लिए धन्यवाद, जीवन में हमेशा अधिक सफलता प्राम्त करें वहीं दूसरी ओर धोनी के होम टाउन, राची में हर तरफ जश्न का माहौल है, आपको बता दे कि धोनी इस साल भी जर्म दिन पर अपने होम टाउन राची में नहीं है, क्योंकि धोनी वर्ल्ड कप खेलने के लिए इंग्लेंड में मौजूद हैं, लेकिन शेहर के अलग-अल आपको बता दे कि राची में धोनी को याद कर और उन्हें जर्म दिन की बधाई देने के लिए सबसे अलग तरीक अपनाये गया, राची के युवा किर्केट्रो और उनके चाहने वालों ने विशेह सुरूप से धोनी के जर्म दोनी के जन्म दिन का कारेकर बखा और इसके साथ ही धोनी के 38 जन्म दिन पर 40 पाउंड का केक काटकर उनका बड़े सेलिब्रेट किया, प्रसंसको ने केक काटकर एक दूसरे को बधाई दी और हैपई बड़े कहकर धोनी को शुब कामनाये भेजी, राची से आकाश कुमार, ब्यू